Hello guys, welcome to my channel letscrackjudiciary. So guys, आज की वीडियो में हम डिफरेंस करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने जजमेंट को पढ़ा कि जजमेंट क्या होता है और जिसके अंदर आपने डिक्री का टाइम पीरियड, जजमेंट का टाइम पीरियड सब कुछ पढ़ा। अब हम करेंगे डिफरेंस। डिफरेंस किसमें? डिक्री, ऑर्डर एंड जजमेंट में। तो अक्सर क्वेश्चंस आता है मेंस में कि what are the differences between decree and order, और ऑर्डर और जजमेंट और डिक्री जजमेंट। तो ये तीनों आ सकते हैं और तीनों को मिक्स करके दो भी दे सकते हैं, जैसे भी मैंने आपको बताया, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, सिक्स पॉइंट्स हैं, ये आपको याद होने चाहिए ताकि कोई भी आ जाती है अगर डिफरेंस की बात तो आप ये कर सकते हैं। अब मैं आपको डिक्री ऑर्डर जजमेंट का एक एक पॉइंट लूँगी, लेकिन अगर आप लिख रहे हैं सपोज कीजिए मेंस में तो आप पॉइंट वाइज भी लिख सकते हैं। जैसे कि आ, आता है what are the differences between decree और जजमेंट मान लीजिए, तो आपको फर्स्ट पॉइंट डाल के ये लिखना है और फिर वेयर एज उसके बाद आप जजमेंट का पॉइंट लिख दें, ठीक है। और चार्ट भी फॉर्म कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप लाइनर में वन लाइनर अगर लिखते हैं, पॉइंट वाइज लिखते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। डिक्री का जो फर्स्ट पॉइंट है, सबसे पहले तो आप इनको एक और पॉइंट एक्सटेंड कर सकते हैं रिगार्डिंग कि ये कहाँ पे सीपीसी में डिफाइंड है, ठीक है, regarding their definition in CPC. तो डिक्री डिफाइन है सेक्शन टू ऑफ टू, ठीक है, सीपीसी में टू ऑफ टू में डिफाइन है, और ऑर्डर है टू के फोर्टीन में और जजमेंट है टू के नाइन में, ठीक है। डिक्री ऑर्डर जजमेंट इस तरह से डिफाइन किए गए हैं। तो डिक्री जो है वो है फॉर्मल एक्सप्रेशन, यानी कि जब डिसीजन आ जाता है, जजमेंट के बाद ही डिक्री आती है, डिसीजन आ जाता है और वो डिसीजन बताए किसी पार्टीज के राइट को, ठीक है, उनके अधिकारों को बताए, तो वहां पे डिक्री फॉलो, डिक्री मतलब उसका मतलब होता है, ठीक है, यानी कि फॉर्मली अब आपका राइट कोर्ट ने बता दिया है। वेयर एज ऑर्डर में आता है कि ये भी फॉर्मल एक्सप्रेशन तो है, ठीक है, लेकिन डिक्री नहीं है, यानी कि जो ऑर्डर की डेफिनेशन है वो नेगेटिव में डेफिनेशन दी गई है। Formal expression of any decision of a civil court which is not a decree, यानी कि जो डिक्री नहीं है वो क्या है, ऑर्डर है। और जजमेंट में आता है कि डिक्री ऑर्डर के जो ग्राउंड्स हैं उन पे जो जज ने स्टेटमेंट जो बनाई है वो क्या है, जजमेंट है। टू के नाइन में डिफाइन है सीपीसी में, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट देखिए, क्या ओरिजिन है इसका, यानी कि कहाँ से डिक्री ऑर्डर जजमेंट आता है। तो सेकंड पॉइंट है कि डिक्री जो है वो कब दी जाती है? जब प्लेंट प्रेजेंट होती है, यानी कि ओरिजिन उसका क्या हो गया, प्लेंट को प्रेजेंट करना। ऑर्डर कहाँ से ओरिजिनेट होगा? Order may originate from a suit by representation of a plaint और may arise from a proceeding commenced by petition या एप्लीकेशन, उस पर भी ऑर्डर दिए, मतलब ओरिजिन है उसका, ऑर्डर दिए जा सकते हैं वहां पे भी। लेकिन जजमेंट तो दोनों में आता है, डिक्री में भी ऑर्डर में, तो ये ओरिजिन एक तरह से नहीं लिखा है जजमेंट में, ये बता दिया कि डिक्री ऑर्डर, क्योंकि ये तो बाद वाली स्टेज है, ठीक है, लेकिन जो इन्हीं के ग्राउंड हैं, ओरिजिन है, वही दोनों के क्या होंगे, जजमेंट के भी होंगे, क्योंकि जजमेंट दोनों में आता है, डिक्री में भी ऑर्डर में भी। उसके बाद देखिए थर्ड बात करता है कि डिक्री जो है सिंगल होती है, यानी कि एक डिक्री पास होगी, लेकिन कई बार क्या होता है प्रीलिमिनरी फाइनल पार्शली भी आ सकती है, ठीक है। तो इस तरह से लिखना है, there will be single decree, though there may be preliminary और फाइनल डिक्री, ठीक है। ऑर्डर तो बहुत सारे हो सकते हैं एक सूट में, in a suit more than one orders में भी, more than one order में बी पास्ड। और जजमेंट में है एक ही जजमेंट दिया जाता है, only one judgment is passed in a suit, ठीक है। उसके बाद देखिए फोर्थ, फोर्थ पॉइंट में है कि conclusive determination of rights, formal expression thereof, ठीक है। क्या कह रहा है देखो कि जो डिटरमाइन करते हैं राइट को, उनको फॉर्मल एक्सप्रेशन वे में लिख दिया जाता है तो वो डिक्री हो जाती है। एक तरह से फर्स्ट पॉइंट को ही थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया है। लेकिन ऑर्डर जो है वो कंक्लूसिव यानी कि प्रॉपर हो सकता है, पूरा उसका डिसीजन भी आ जाए और ना भी आए, कंक्लूसिव डिटर्मिनेशन भी हो सकता है और मे नॉट बी सो। और जजमेंट के बारे में है conclusive determination of rights within grounds of decree order, यानी कि डिक्री ऑर्डर के जो ग्राउंड है वही वाली बात होगी ओरिजिन वाली, कि जो उनके ग्राउंड पे वो बेस हैं उन्हीं का जो फाइनल डिटर्मिनेशन है वो होगा जजमेंट में। बस ऑर्डर का ध्यान रखना कि हो भी सकता है फाइनल डिसीजन उसमें आ जाए, क्योंकि ऑर्डर में तो कोई ज़रूरी नहीं होता फाइनल डिसीजन वहाँ पे आया नहीं, इसीलिए लिख दिया हो भी सकता है, may not be so. Fifth point है सारी डिक्री को आप अपील कर सकते हो, एवरी डिक्री इज अपीलेबल, लेकिन ऑर्डर को आप अपील नहीं कर सकते। और जजमेंट भी क्या होता है, अपीलेबल होता है। सिक्स्थ पॉइंट है on question of law second appeal में भी प्रेफर्ड, यानी कि ज़रूरी तो नहीं होता डिक्री में कि सेकंड अपील हो या ना हो, इसीलिए कर दिया कि किसी सूट में अगर कोई ऐसा इशू है, कोई पॉइंट है जो क्वेश्चन ऑफ लॉ पे है, तो वहाँ पे सेकंड अपील जो है वो प्रेफर की जा सकती है। ये भी अपील हम पढ़ेंगे, उसमें आपको पता लगेगा। लेकिन ऑर्डर का कोई सेकंड अपील नहीं होता है, ठीक है। और फिर वही, चूँकि जजमेंट ऑर्डर और डिक्री पे ही होता है, मतलब उन्हीं पे आता है, तो क्वेश्चन ऑफ लॉ पे second appeal is possible, same वही डिक्री का आ जाएगा। तो ये आपके सिक्स सेवन पॉइंट्स हो गए हैं। सेवेंथ में आप इनको बता सकते हैं कि डिफाइंड कहाँ पे हैं सिविल प्रोसीजर कोड में, तो आपके सेवन पॉइंट्स बन जाते हैं, क्योंकि सेवन के सेवन याद भी ना रहे तो आप इसमें से पाँच पॉइंट्स भी लिख सकते हैं। तो मेंस के लिए अराउंड वन पेज में आप आराम से ये लिख सकते हैं, ठीक है, अगर आ जाता है क्वेश्चन। तो डिक्री ऑर्डर जजमेंट का हमने डिफरेंस पढ़ लिया है। नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्ट कॉस्ट को हम उठाएँगे, ठीक है। अगर आपको समझ में आया हो ये डिफरेंस तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.